नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का UPSC UTKARSH में, जहां एक तरफ हमारे कंट्री में ओवरवर्क या फिर एक्सेसिव मेहनत को ग्लोरीफाई किया जाता है, वहां दूसरी ओर एक्सेसिव वर्क से कुछ लोगों की मृत्यु हो रही है। हाल ही में हमने अर्नेस्ट एंड यंग की एक एम्प्लॉय की डेथ की न्यूज़ सुनी ही थी। दूसरी तरफ फिर से एक न्यूज़ आई है जहां पे एचडीएफसी के एक 45 वर्षीय महिला की मृत्यु हो गई है और उनके कोलीग्स ने ओवरवर्क को साइड किया है। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो अलग-अलग ऐसे ही केसेस अब हमारे सामने ला रहे हैं। तो आइए जानते हैं कि कितना overworked है भारत। चलिए शुरू करते हैं इस पर हम चर्चा। यहाँ पे ये 45 वर्षीय महिलाएं, इन्हीं की मृत्यु हुई है कुछ समय पहले। माना जा रहा है इनके कोलीग्स के द्वारा कि इनको ओवरवर्क की वजह से ऐसा देखना पड़ा। अर्नेस्ट एंड यंग की एक बहुत ही you know powerful company है, one of the most powerful companies and CAs के लिए बहुत ज़्यादा जानी जाती है। एक 26 वर्षीय महिला जिन्होंने सीए बनने का सपना देखा, अर्नेस्ट एंड यंग जैसी कंपनी में इन्होंने काम किया, बहुत ही क्वालिफाइड थी, इनकी भी मृत्यु ओवरवर्क की वजह से ही हो गई है। इसके अलावा महाराष्ट्र के पुणे में एक जानी मानी कंपनी अर्नेस्ट एंड यंग की 26 साल के कर्मचारी की मृत्यु का मामला अब बाकी पार्लियामेंट तक पहुंच चुका है। काम के बोझ तले युवती की जान जाने के मामले को लेकर कई नेताओं की प्रतिक्रिया आ चुकी है। अब इस मामले में वरिष्ठ कांग्रेसी नेता और सांसद शशि थरूर ने भी प्रतिक्रिया दी है। कहा है कि 26 वर्षीय कर्मचारी की मृत्यु पर दुख जताया है। साथ ही साथ कहा है सप्ताह में काम के घंटों को कम करने और 5 दिन काम का सुझाव देने के लिए वो एक बिल भी लाएंगे। वहीं मृतका एना सेबेस्टियन परियल के पिता ने कहा कि हमने उसके काम का बोझ देखते हुए उसे नौकरी छोड़ने की सलाह भी दी, पर वो समझती थी कि वो सब कुछ हैंडल कर लेगी, तो उन्होंने छोड़ा नहीं। इसके अलावा उन्होंने कहा कि वह एक काम के घंटे तय करने का मुद्दा आगामी सत्र में भी उठाएंगे कि कितने काम होना चाहिए। इसके अलावा उन्होंने कहा कि चाहे वह निजी क्षेत्र में हो या फिर सार्वजनिक, कहीं भी 8 घंटे और 5 दिन से अधिक काम नहीं कर स-, करना चाहिए। इसके अलावा अगर बात करें, यहाँ पे ये ग्राफ है जिससे हमें समझ में आएगा कि 49 आवर्स और मोर पर वीक किस कंट्री में आप देख रहे हैं। यहाँ पे टॉप 10 कंट्रीज में दूसरे नंबर पर भारत आता है। 51% एम्प्लॉयज़ हैं जो कि 49% या 49 या उससे ज़्यादा घंटों से हर सप्ताह काम कर रहे हैं। भूटान नंबर 1 पे 61% एम्प्लॉयज़ हैं। थर्ड पे आप देख रहे हैं बांग्लादेश है, फिर मॉरिटानिया है, Congo, Burkina Faso, Pakistan, UAE, Lebanon. तो पूरा भारत जो है वो दूसरे नंबर पे है। ऐसी खतरनाक स्थिति में हमारा भारत है। और यहाँ पे आप देख रहे होंगे सारी ऐसी कंट्रीज है जो थर्ड वर्ल्ड है। टॉप कंट्रीज जिनकी high, high average work weekly hours को देखें तो भूटान 54.4 से 1 पे है। इसके अलावा यूनाइटेड अरब एमिरेट्स 50.
नाइन पे है। लेसोतो जो कि साउथ अफ्रीका से पूरा घिरा हुआ है 50.4 है। फिर कॉन्गो, कतर, लाइबेरिया, यहाँ पे आपको भारत देखने को नहीं मिलेगा। इसके अलावा अगर बात करें यहाँ पे अलग अलग प्राइवेट कंपनीज में कितना कार्य करने का एक सप्ताह में प्रावधान है। सैमसंग इलेक्ट्रॉनिक्स में हर सप्ताह 45 घंटे हैं, माइक्रोसॉफ्ट में 40 घंटे हैं, अल्फ़ाबेट में 40 घंटे एक हफ्ते में, एप्पल में 40 आवर्स है। इसके अलावा आईबीएम में आठ आवर्स, एट आवर्स अ डे है, अडोब में 40 आवर्स अ वीक, डेल टेक्नोलॉजीज में 40 घंटे, पेपैल में हर दिन 8 घंटे, सोनी में 45 आवर्स यानी कि 9 आवर्स डेली, इंटेल में 40, सीमेंस में 40 टू 50 आवर्स पर वीक है, अमेजॉन में 40 आवर्स पर वीक है, ओरेकल और नेटफ्लिक्स में दोनों में 8 आवर्स और लेस है, नो नाइन टू फाइव शेड्यूल के साथ। तो ऐसा अगर आप देख रहे हैं कि 49 आवर्स पर वीक, इससे ज़्यादा काम करना हानिकारक होता है सेहत के लिए, और इतना ज़्यादा काम करने के अलावा आपको उतनी पे भी नहीं मिलती हो, तब तो बहुत ही ज़्यादा दुख की बात है। आगे बढ़ते हैं, जिस प्रकार से प्रेशर बढ़ता चला जा रहा है इसके ही संदर्भ में हम चर्चा करेंगे। महाराष्ट्र के पुणे की EY कंपनी में 26 साल की एना सेबेस्टियन परियल ने मार्च 2024 में कंपनी में काम शुरू किया था। ये केरल की थी। एना की मौत 20 जुलाई को हुई थी। इनकी मां अनीता ऑगस्टीन ने EY के, के भारत प्रमुख राजीव मेमानी को पत्र भी लिखा था और कहा था कंपनी की कार्य संस्कृति पर गंभीर आरोप भी लगाए थे। उसके बाद केंद्रीय श्रम मंत्रालय ने इस मामले को संज्ञान में लिया। मंत्रालय का कहना था कि उसकी शिकायत स्वीकार कर ली गई है, एना की मौत की परिस्थितियों की जांच होगी। श्रम राज्य मंत्री शोभा जी ने कहा है, इन्होंने सोशल मीडिया मंच एक्स पर कहा है कि एना की मौत बहुत दुखद है और असुरक्षित और तनावपूर्ण वातावरण में आरोपों के गहन शोध के बारे में बताया है। न्याय सुनिश्चित करने के लिए प्रतिबद्ध है, ये भी उन्होंने बोला है। श्रम मंत्रालय और मनसुख मांडविया ने आधिकारिक तौर पर शिकायत को अपने हाथ में ले लिया है। अर्नेस्ट एंड यंग ने 26 साल के कर्मचारी की दुखद मौत के बाद उनकी मां के पत्र के वायरल होने के बाद बयान जारी किया। उससे पहले उन्हें कोई फर्क भी नहीं पड़ रहा था। ये एक्चुअली बहुत सारी कंपनीज के लिए ट्रू है। इसके अलावा चार बड़ी कंसल्टेंसी फार्मर्स में आ, फार्मों में एक EY ने कहा था कि हम इस साल जुलाई में 26 साल की एना सेबेस्टियन परियल की दुखद और असामयिक असामयिक माफ़ कीजिएगा निधन के वजह से बहुत दुखी हैं और संवेदनाएं परिवार के साथ है। और साथ ही साथ एक कंपनी से कोई आया भी नहीं इनके फ्यूनरल में, मतलब जिन कंपनी को हम फैमिली फैमिली कहते रहते हैं और बोला जाता है your work is your you know everything, ये सेकेंड फैमिली एटसेट्रा एटसेट्रा। सो अगर आप अपनी कंपनी को फैमिली मानते हैं और आपकी कंपनी भी आपको फैमिली मानती है तो आपके फ्यूनरल पे तो ज़रूर आएंगी। I am talking about Anna Sebastian Perayil. तो यहाँ पे कोई भी कंपनी से आया तक नहीं और उन्हीं के overworked की वजह से इनकी मृत्यु हुई।
इसके अलावा अगर हम बात करें, यहाँ पे इन्होंने इतना बड़ा लेटर लिखा था, वो हमारे लिए इतना ज़्यादा जानना ज़रूरी नहीं है। माँ अनीता ने पत्र में लिखा था, माँ अनीता ने लिखा था, वो इंपॉर्टेंट है जानना। एना ने नवंबर 2023 में सीए की परीक्षा पास की, जो कि खुद में एक बहुत बड़ी परीक्षा होती है। मार्च 2024 में EY में काम शुरू किया, वह एनर्जी से भरपूर भी थी। इतनी प्रतिष्ठित कंपनी में काम मिलने पर बहुत खुश थी, लेकिन सिर्फ चार महीने बाद उनकी मृत्यु हो जाती है। अंतिम संस्कार में कंपनी से कोई आया भी नहीं। इन्होंने पत्र पे बहुत गंभीर, पत्र में बहुत गंभीर आरोप लगाए हैं। इसके बाद अगर बात करें श्रम कानून की भारत में, तो सबसे इंपॉर्टेंट कानून कॉलोनियल इंडिया के टाइम आया था, जो कि कारखान अधिनियम अठारह सौ इक्यासी कारखानों में कार्य स्थितियों के को विनियमित करने के लिए आया था। ट्रेड यूनियन अधिनियम छब्बीस उन्नीस सौ छब्बीस में आया था, श्रमिक यूनियन बनाने और उसमें शामिल होने का अधिकार देता है। औद्योगिक विवाद अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस हड़ताल, छटनी, तालाबंदी और औद्योगिक विवादों जैसे चीज़ों से निपटान करने के लिए। न्यूनतम मजदूरी अधिनियम उन्नीस सौ अड़तालीस श्रमिकों की बुनियादी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए न्यूनतम मजदूरी के लिए भुगतान किया। कार्यस्थल पर बीमारी, प्रसूति और चोट की स्थिति में श्रमिकों के लिए अनिवार्य बीमा देने की बात की है कर्मचारी राज्य बीमा अधिनियम 1948 में। कर्मचारी भविष्य निधि और विविध प्रावधान अधिनियम उन्नीस सौ बावन श्रमिकों के लिए भविष्य निधि योजना स्थापित करने की बात करता है। ग्रेच्युटी भुगतान अधिनियम श्रमिकों के दीर्घ एवं सराहनीय सेवा को मान्यता देने के लिए ग्रेच्युटी का भुगतान करने की बात करता है। फिर उसके बाद मातृत्व लाभ लाभ अधिनियम है उन्नीस सौ इकसठ, ये महिला श्रमिकों की को मातृत्व लाभ देने की बात करता है। समान पारिश्रमिक अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर पुरुष और महिलाओं को समान कार्य करने के लिए समान वेतन भी देने की बात करता है। बाल श्रम अधिनियम उन्नीस सौ छियासी या अधिनियमित खतरनाक उद्योगों में चौदह वर्ष और उससे कम आयु के बच्चों को रोजगार पर प्रतिबंध लगाता है। इसके बाद हाल ही में बहुत सारे सुधार आए हैं, इसके बारे में हम चर्चा करते हैं। वेतन संहिता अधिनियम विधेयक का उद्देश्य पुराने और अप्रचलित श्रम कानूनों को अधिक जवाबदेही और पारदर्शिता पारदर्शिता से भरपूर रखना है। देश में न्यूनतम वेतन व श्रम सुधारों की शुरुआत का आ, मार्ग प्रशस्त करना है। इसके अलावा या उन सभी रोजगार क्षेत्रों में वेतन और बोनस भुगतान को नियंत्रित करता है जहां कोई भी उद्योग, व्यापार, व्यवसाय और विनिर्माण किया जा रहा हो। औद्योगिक संबंध संहिता विधेयक ये भी एक है। यह औद्योगिक रोजगार अधिनियम उन्नीस सौ छियालीस ऐसे औद्योगिक प्रतिष्ठान के नियोक्ताओं के लिए अनिवार्य है जहां सौ या उससे अधिक श्रमिक है। रोजगार की शर्तों और कामगारों के लिए आचरण और के नियमों को स्थायी आदेशों और सेवा नियमों के माध्यम से स्पष्ट रूप में परिभाषित भी करता है। इसके अलावा अगर हम बात करें इससे इसमें और हम क्या जान सकते हैं, आ, काम करने वाले कर्मचारियों को उनके उनसे अवगत कराना अनिवार्य बनाता है। साथ ही साथ स्थायी आदेश या का नया प्रावधान हर उस औद्योगिक प्रतिष्ठान पर लागू होगा जिसमें पिछले 12 महीनों से किसी भी दिन 300 या 300 से अधिक कर्मचारी कार्यरत रहे हों या कार्यरत हों।
या पहली श्रम संबंधी स्थायी समिति द्वारा सुझाया गया था। इसके अलावा यहाँ पे बात करें इससे संबंधित किस प्रकार का प्रश्न आ सकता है, हम प्रश्न देख लेते हैं। देखिए, अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन के संदर्भ में निम्न कथनों का आपको विचार, निम्न कथनों पर विचार करना है। अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन की स्थापना 1919 के प्रथम विश्व युद्ध को समाप्त करने वाली वर्साय की संधि में एक भाग के रूप में हुई थी। इस उद्देश्य यह विश्वास प्रतिबिंबित करना था कि सार्वभौमिक और स्थायी शांति तभी प्राप्त हो, हो प्राप्त की जा सकती है जब वह सामाजिक न्याय पर आधारित हो। तो आपको वैसे तो बताना है उपरोक्त में से कौन सा कथन सत्य है, पर हम इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन के बारे में भी जान लेते हैं क्योंकि UPSC में इससे काफ़ी सवाल उठते हैं। ठीक है, तो अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन की स्थापना 1919 में प्रथम विश्व युद्ध के समाप्त को समाप्त करने वाली वर्साय की संधि का एक भाग था, जिसका उद्देश्य यह विश्वास प्रतिबिंबित करना था कि सार्वभौमिक और स्थायी शांति तभी प्राप्त की जा सकती है जब वह सामाजिक न्याय पर आधारित हो। 1946 में आईएलओ संयुक्त राष्ट्र की एक विशेष एजेंसी बन गया। अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन सामाजिक न्याय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मान्यता प्राप्त मानव एवं श्रम अधिकारों को बढ़ावा देने के लिए समर्पित है, जिसका मुख्यालय कहाँ है? जिनीवा में है। तो इसी के साथ हमारी क्लास समाप्त होती है। धन्यवाद।